हेलो गाइस, आप सभी को मेरे YouTube channel GS classes by Sanju sir में स्वागत है। दोस्तों, हम लोग आज Ancient History का Rigvaidik Age पढ़ेंगे। इससे पूर्व दोस्तों हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा। सिंधु घाटी सभ्यता का उद्भव से लेकर उसके उत्खनन, उत्खननकर्ता का नाम, क्या नदी था, उसका क्या सामाजिक आर्थिक राजनीतिक व्यवस्था थी, उसके बाद उसका किस रूप में पतन हुआ। दोस्तों उसके बाद जो है Rigvaidik काल आता है, तो हम लोग Rigvaidik काल के बारे में आज पढ़ेंगे। दोस्तों Rigvaidik काल का जो पीरियड है वो 1500 BC to 1000 BC। दोस्तों यहाँ जो है एक समझने की चीज़ है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है, जो सबसे ऑथेंटिक काल माना गया है कार्बन डेटिंग पद्धति का, जिसका समय 2350 टू सेवन, 1750, अर्थात 2350 से बीस बीसी से 1700 बीसी के बीच माना गया है कार्बन डेटिंग पद्धति के द्वारा। यदि दोस्तों हम उसके पतन का काल 1750 अंतिम मानते हैं और ऋग्वैदिक का काल 1500 ईसा पूर्व मानते हैं, तो दोनों के बीच में 250 वर्ष का डिफरेंस होता है। इस 250 वर्ष में क्या हुआ, इसमें क्या गतिविधियां हुई थी, क्या घटनाएं हुई थी, इसके बारे में मैं थोड़ा सा ब्रीफ आपको कर देना चाहता हूँ। दोस्तों किसी भी समय का जब किसी या सभ्यता का जब पतन होता है तो किसी का उत्थान होता है, अर्थात उत्थान के बाद पतन और पतन के बाद उत्थान। यही यहाँ जो है यहाँ हम लोग चर्चा करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का पतन 1785 ईस्वी पूर्व में हुआ था और Rigvaidik काल का जो है काल 1500 ईसा पूर्व से प्रारंभ होता है। ये 250 वर्ष जो है इसका काल जो है वो संक्रमण काल कहा जाता है। यूँ दोस्तों हम समझ सकते हैं इस प्रकार कि किसी भी सभ्यता का, क्योंकि उतनी बड़ी सभ्यता थी, 500-700 वर्ष रहा वो सभ्यता, तो उसका अंत यूँ ही और क्षणिक नहीं हो जाता है। तो उसका जो अंत हुआ और इसका जो प्रारंभ हुआ, उस पीरियड को हम संक्रमण काल कह सकते हैं दोस्तों। संक्रमण काल, संक्र-, संक्रमण काल में दोस्तों यही होता है कि किसी सभ्यता का पतन और दूसरे का उत्थान, तो उसको हम संक्रमण काल कहते हैं। संक्रमण काल।
दोस्तों इसी का पीरियड, इसी बीच जो है ढाई सौ साल का होता है संक्रमण काल में हम ढाई सौ वर्ष को रख सकते हैं। दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे आप उदाहरण के रूप में ले सकते हैं दोस्तों कि जिस प्रकार जो है मान लीजिए कि सल्तनत काल का जब अंत हुआ, यूँ तुरंत ख़त्म नहीं हुआ, उसका तुरंत पतन नहीं हुआ और ना ही सल्तनत के बाद मुगल वंश का उदय हो गया, तो उस पीरियड में किसी चीज़ का जो है रेसिडुअल बचता है वही संक्रमण काल कहता है। तो चलिए दोस्तों बगैर समय को ज़ाया करते हुए हम लोग बढ़ते हैं ऋग्वैदिक काल के बारे में। इसका पीरियड दोस्तों 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व माना जाता है। चलिए इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। इसमें जो भी बातें आएगी, क्लिष्ट शब्द आएगा या हमें लगेगा कि नहीं यहाँ समझाने की आवश्यकता है, छात्र इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं जनरली, या तो कर लेते हैं लेकिन समझ नहीं पाते हैं, तो मैं उसको डिटेल से बता दूंगा दोस्तों। चलिए प्रारंभ करते हैं। हड़प, यहाँ देखिए दोस्तों आ गया हड़प्पा सभ्यता के अंत के उपरांत भारत के उत्तर पश्चिम सीमा क्षेत्र में एक भिन्न प्रकार की सभ्यता का उदय हुआ। शब्दों पर गौर करेंगे दोस्तों, सभ्य हड़प्पा सभ्यता के अंत के उपरांत सिंधु सभ्यता के विपरीत यह सभ्यता मूलतः ग्रामीण थी, मूलतः ग्रामीण प्रतीत होती है और इसके निवासी आर्य कहलाते थे जो खानाबदोश और चरवाहों का जीवन व्यतीत करते हैं। यहाँ थोड़ा सा आप तुलना, तुलनात्मक ढंग से मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता एक अस्थायी सभ्यता थी, वहाँ के लोग अस्थायी निवास करते थे और यहाँ के लोग जो है खानाबदोश की ज़िंदगी जीते थे। वहाँ हमारी नगरीय सभ्यता थी, सिंधु घाटी की सभ्यता नगरीय थी। वहीं ये जो है ऋग्वैदिक काल या वैदिक काल का जो समय है, ये, ये सभ्यता मूलतः ग्रामीण थी। आर्यों का मूल स्थान विवाद का विषय बना हुआ है। इस संबंध में विद्वानों के विचार अलग-अलग हैं। दोस्तों चलिए हम लोग ये जान लेते हैं पहले कि भाई आर्य जो थे वो कहाँ से आए थे। इतिहासकारों ने इस संबंध में अपना अपना मत दिए हैं, अपना अपना विचार रखे हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मध्य एशिया से जो आए हैं, ये प्रोफेसर मैक्स मूलर का मत था कि आर्य मध्य एशिया से आए। बाल गंगाधर तिलक उत्तरी ध्रुव उनका तर्क था। सप्त सैंधव प्रदेश डॉक्टर अविनाश प्रसाद दास, अविनाश चंद्र दास, तिब्बत दयानंद सरस्वती, दक्षिण रूस प्रोफेसर गार्डन चाइल्ड।
दोस्तों, अधिकांश विद्वान प्रोफेसर मैक्स मुलर के विचारों से सहमत हैं कि आर्य मूल रूप से मध्य एशिया के निवासी थे। ऐसा विश्वास किया जाता है कि 2000 ईसा पूर्व में आर्यों का विभिन्न दिशाओं में अतिक्रमण प्रारंभ हो गया था। भारत आगमन से पूर्व आर्य लोग सबसे पहले ईरान में पहुंचे। भारत में आर्यों का आगमन 1500 ईसा पूर्व के कुछ पहले हुआ था। आरंभिक आर्यों का निवास पूर्वी अफगानिस्तान। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये समझने की भी चीज़ है और आप स्मरण में रखेंगे, लॉजिकली समझ लेंगे तो फिर जो है बहुत दिनों तक ये स्मरण में रहेगा। आर्यों, आरंभिक आर्यों का निवास पूर्वी अफगानिस्तान, देखिए पंजाब, पश्चिम उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती भाग में था। यहाँ देखिए दोस्तों, सरस्वती, सिंधु और पांच सहायक नदियों के इस प्रदेश में जहाँ आर्य लोग पहले आवासित हुए थे, उसे सप्त सिंधु प्रदेश कहा गया। इसमें हमारे एक इतिहासकार ने सप्त सिंधु प्रदेश भी बताए थे कि डॉक्टर अविनाश चंद्र दास द्वारा मत दिया गया कि आर्य सप्त सिंधु प्रदेश है। सप्त सिंधु प्रदेश का जो क्षेत्र है दोस्तों, वो जो है सिंधु के पांच सहायक नदियों के आसपास के क्षेत्र को माना गया है। चलिए दोस्तों, हम लोग अब इसका भौगोलिक विस्तार के बारे में पढ़ेंगे। आर्यों के आरंभिक इतिहास की जानकारी का मुख्य स्रोत ऋग्वेद है। कहने का तात्पर्य है कि आर्य के बारे में जो भी बातें हैं, जो भी इतिहासकारों ने लिखे हैं, तो उसका मुख्य स्रोत जो है वो ऋग्वेद, यानी ऋग्वेद के माध्यम से हम आर्य के बारे में जानकारी मिलती है। ऋग्वेद के जिस भौगोलिक क्षेत्र का वर्णन है उसे आर्यों के प्रारंभिक निवास का पता चलता है। इन क्षेत्रों में सिंधु की पश्चिम शाखाओं गोमती, कुर्रम और कुंभा का भी उल्लेख है। सिंधु की सहायक नदियां जो है सतलज, रावी, चेनाब, ब्यास और झेलम के अतिरिक्त गंगा, यमुना, सरस्वती और सरजू का भी उल्लेख है। दोस्तों, ये ऑब्जेक्टिव प्रश्न में आता क्वेश्चन आया हुआ है पूर्व में कि सिंधु की सहायक नदियां कौन है। चार ऑप्शन दे देगा, सतलज, रावी, चेनाब, झेलम छोड़कर, या एक सरस्वती, या ऑप्शन जो है कुछ दूसरा दे देगा, तो वो मेन पांच सहायक ही नदियां हैं। ये ध्यान रख लेंगे कि सिंधु की कौन कौन जो है पांच सहायक नदियां हैं। ऋग वैदिक काल के नदियों का प्राचीन और आधुनिक नाम। दोस्तों, इस तरह के भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, कई परीक्षाओं में आया भी है कि प्राचीन नाम, प्राचीन नाम अर्थात ऋग्वैदिक काल में उस नदी का क्या नाम था और आधुनिक नाम उसका क्या है। चलिए दोस्तों उसका हम लोग चर्चा करते हैं प्राचीन नाम और आधुनिक नाम का। वितस्तता आधुनिक नाम झेलम, विपाशा ब्यास, पुरुषनी होगा, यहाँ पुरुषों हो गया दोस्तों, इसको जो है पुरुषनी पढ़ा जाए, यहाँ पुरुषनी होगा दोस्तों। हाँ, कुर्रम, कुंभा काबुल, सदानीरा गंडक। ये बिहार के संदर्भ में क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों कि सदानीरा का जो है पुराना नाम, नया नाम जो है गंडक नदी है। असिक्नी, चेनाब, गोमल, गोमती, सरस्वती, घग्गर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पर्वतों में हिमालय और उसकी छोटी चोटी है, यहाँ छोटी हो गया दोस्तों, यहाँ चोटी होगा, यहाँ चोटी होगा, उसकी चोटी मुंजवत का वर्णन है। ये सभी जो भी वर्णने हैं दोस्तों हम लोग ऋग्वेद के रेफरेंस में पढ़ रहे हैं। अब चलिए दोस्तों आर्य की जो सभ्यता थी वैदिक, तो उसकी वहाँ भी राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक बदलाव हुआ। जब सभ्यता थी तो यहाँ की स्थितियाँ भी बदली होगी। तो चलिए हम क्या स्थितियाँ थी, राजनीतिक व्यवस्था कैसे थे, तो हम उस पर चर्चा करते हैं दोस्तों। बढ़ते हैं आगे। राजनीतिक व्यवस्था, पितृसत्तात्मक परिवार आर्यों की कबीलाई समाज की बुनियादी इकाई थी। देखिए दोस्तों, सिंधु सभ्यता मातृसत्तात्मक थी और राज और जो ये है वैदिक सभ्यता जो है वैदिक काल, ये पितृसत्तात्मक था। ग्राम संभवतः कई परिवारों के समूहों को कहते हैं थे। यह एक निश्चित राजनीतिक इकाई थी तथा इसका प्रधान ग्रामणी कहलाते थे। विश्व संभवतः कई गांवों का एक समूह था और इसका प्रधान विश्वपति कहलाते थे। आज भी दोस्तों देखिए कंसेप्ट बना हुआ है, जब आप प्रशासनिक संरचना पढ़ेंगे तो ग्राम पंचायत वार्ड आता है, उसके बाद ग्राम पंचायत आता है, ग्राम पंचायत के बाद जो है प्रखंड आता है, प्रखंड के बाद अनुमंडल आता है, अनुमंडल के बाद जिला आता है। तो उसी परिप्रेक्ष्य में यहाँ दिया गया है कि ग्राम के बाद जो है कई ग्रामों मिलकर विश समूह बनते थे और जिसका प्रधान जो है विश्वपति कहलाते थे और कई विश्व मिलकर एक जन बनाते थे। ऋग्वेद में जन का प्रयोग दो सौ पचहत्तर टू सेवेंटी फाइव तथा विश्व का प्रयोग वन सेवेंटी फाइव। ये अवश्य याद रखेंगे दोस्तों, ये महत्वपूर्ण है, इसको अवश्य याद रखेंगे।
सभा, समिति, विदथ और गण जैसे संगठन विचार विमर्श करते थे और सैनिक तथा धार्मिक कार्य देखते थे। ये संगठन थे जो राजा को, तत्कालीन राजा होते थे, उसको ये मदद करते थे प्रशासनिक दृष्टिकोण से और धार्मिक दृष्टिकोण से। चलिए दोस्तों, अब सभा, समिति, विदथ के बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। सभा, ऋग्वेद में सभा शब्द का आठ बार प्रयोग किया गया है। इस तरह का जो भी बातें हैं आप अवश्य याद रखेंगे दोस्तों। आठ बार प्रयोग किया गया है। सभा में पुरुषों के लिए सभे तथा स्त्री के लिए सभावती शब्द का प्रयोग किया गया है। समिति, ऋग्वेद में समिता, समिति का उल्लेख नौ बार किया गया है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियों कहा गया है। विदत, ऋग्वेद में इसका प्रयोग एक सौ बाईस बार, वन ट्वेंटी टू बार किया गया है। ये भी अवश्य याद कर लेंगे दोस्तों। इस तरह का जो भी है ये आपको मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चन आता है, इसलिए इसको स्किप नहीं करेंगे, स्मरण में रखेंगे। यह विशिष्ट संस्था के रूप में जाना जाता है था क्योंकि इसमें वृद्धों और विद्वानों की सहभागिता होती थी। यहाँ बस ध्यान रखेंगे, विदथ में आप थोड़ा सा टेक्नोलॉजिकली भी ध्यान रखेंगे, वह हर्षिकार है और वह वह वृद्धों और विद्वानों, तो विदथ के साथ वृद्धों और विद्वानों की सहभागिता होती थी। चलिए दोस्तों, ऋग्वैदिक काल में राजा का पद वंशानुगत होता था, ये भी बात ध्यान रखेंगे। परंतु राजा का अधिकार असीम नहीं थे, अर्थात बहुत ज़्यादा नहीं था, क्योंकि उसके कबीलाई व्यवस्था को भी ध्यान में रखना होता था। इस समय राजा भूमि का स्वामी नहीं था, बल्कि वह युद्ध का स्वामी होते थे। कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि जो भी राजा होते थे वो भूमि का स्वामी नहीं होते थे, बल्कि उस कबीलाई पर कोई यदि आक्रमण या युद्ध होता था तो वो उसकी जवाबदेही वो राजा जो है वो अपने प्रजा को संरक्षण देते थे। राजा के कुछ सहयोगियों रोजमर्रा के प्रशासन में उसकी मदद करते थे। ऋग्वेद में सेनापति, पुरोहित, ग्रामणी नामक शासकीय पदाधिकारी का उल्लेख मिलता है। चलिए दोस्तों, उसके बारे में हम लोग जानते हैं। पुरोहित वह राजा का पथ प्रदर्शक, परामर्शदाता, दार्शनिक तथा मित्र था। अर्थात इस तीनों में दोस्तों पुरोहित और ग्रामणी सेनानी में सबसे प्रमुख पद पुरोहित का माना जाता है। जैसा कि लिखा गया है, वह राजा का पथ प्रदर्शक, परामर्शदाता, दार्शनिक और मित्र था। तो पुरोहित सर्वोपरि था उस समय। सेनानी वह सेना नायक था और सैनिक अभियानों में राजा की सहायता करता था। ग्रामणी वह ग्राम का मुखिया तथा प्रमुख शासकीय पदाधिकारी था। राज के अन्य पदाधिकारियों में पुरुष, स्पर्श और दूत विशेष रूप से उल्लेखनीय है। इससे बहुत सारा पद जो होता है दोस्तों, देखते होंगे अभी पंचायत में आज के परिवेश में यदि अपने बिहार राज्य की चर्चा करेंगे तो पंचायत में भी कई कई पद जो है, जैसे आशा कार्यकर्ता हुआ, विकास मित्र हुआ, किसान सलाहकार हुआ, उसी तरह उस समय भी राज्य के अन्य पदाधिकारियों में यानी जो भी छोटे स्तर पर भी होते थे जो कि राजा को मदद करते थे। पुरुष वह दुर्गपति होता था, सैनिक कार्य भी करता था। स्पर्श गुप्तचर, गुप्तचर होगा दोस्तों, यहाँ गुप्तचारो लिखा गया है, गुप्तचर होगा। गुप्तचर को यानी हम ये कह सकते हैं कि स्पर्श जो है गुप्तचर के नाम से जाना। दूत ये राजनीतिक गतिविधियों में ध्यान रखते थे। न्याय व्यवस्था, ऋग्वेद में न्याय व्यवस्था के विषय में बहुत ही कम जानकारी प्राप्त हो सकी है। ऐसा प्रतीत होता है कि राजा तथा पुरोहित न्याय व्यवस्था के प्रमुख पदाधिकारी थे। न्याय का उद्देश्य सुधारात्मक और आदर्शात्मक था। यहाँ दोस्तों फिर ध्यान देने की बात है कि न्याय का जो उद्देश्य था सुधारात्मक और आदर्शात्मक था, यानी न्याय जो होता था वो मतलब जो भी गलती करते थे उनको सुधारने के लिए मुख्य उद्देश्य होता था। ऋग्वेद के माध्यम से विदित होता है कि पंच निर्णय द्वारा भी न्याय किया जाता था, यानी पंच की भी व्यवस्था थी और पंच निर्णय के द्वारा लोगों को न्याय व्यवस्था में मानना पड़ता था। उग्र और जीव गृह संभवतः पुलिस कर्मचारी थे। ये पुलिस कर्मचारी का नाम उग्र और जीवगृह था। सामाजिक व्यवस्था, राजनीति के बाद अब हम लोग अब सामाजिक व्यवस्था के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। आर्य समाज पितृसत्तात्मक था, परंतु नारी को मातृ रूप में पर्याप्त सम्मान प्राप्त था। जब समाज की बात आएगी तो पुरुष, स्त्रियां, उस समय का कल्चर, शादी ब्याह, खान पान, सारा चीज़ें की बात आएगी। पिता तथा पितामह परिवार का प्रधान होता था तथा उसे गृहपति कहा जाता था। यह पद वंशानुगत होता था और पिता की मृत्यु के उपरांत उसका बड़ा पुत्र अथवा उसका छोटा भाई गृहपति का स्थान ग्रहण करता था। पुत्र ही पैतृक संपत्ति का उत्तराधिकारी होता था, इसमें पुत्री का कोई अधिकार नहीं था, परंतु पत्नी अपने पति के साथ धार्मिक अनुष्ठानों में प्रमुख रूप से भाग लेती थी। परिवार की संपन्नता का मापदंड परिवार की बृहदता थी। सामाजिक परंपराओं की मान्यता के अनुसार स्त्रियों का पद बहुत ऊंचा था। पर्दे की प्रथा नहीं थी, यानी पर्दा प्रथा उस समय नहीं था दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे। ये भी पर्दा प्रथा के बारे में अवश्य ध्यान। शिक्षा के लिए स्त्रियों के द्वार खुले हुए थे। बाल विवाह का प्रथा नहीं था। कन्याओं को वैदिक शिक्षा दी जाती थी तथा पुत्रियों का भी उपनयन संस्कार किया जाता था। स्त्रियों को यज्ञ करने का भी अधिकार था। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, निवावरी तथा विशंभरा जैसी परंपरागत और विदुषी स्त्रियों का उल्लेख है। ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों और याद कर लेंगे कि ऋग्वैदिक जो है विदुषी महिलाएं थी, इसको जरूर याद रख लेंगे, इससे भी क्वेश्चन आता है। विवाह व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन का प्रमुख अंग था। व्यवस्थित और प्रेम विवाह दोनों ही पड़ता था। व्यवस्थित दोस्तों जो आज के परिवेश में हम लोग कहते हैं कि इंगेजमेंट हुआ, फिर तिलक होगा, फिर शादी होगी, वही है व्यवस्थित विवाह जो सामाजिक दृष्टिकोण से मान्यता प्राप्त है। कुछ गिने चुने और समर्थ पुरुष बहुविवाह भी करते थे। विधवा विवाह की प्रथा प्रचलित थी, ये ध्यान रखेंगे। आर्थिक जीवन, चलिए दोस्तों राजनीतिक सामाजिक के बाद हम आर्थिक जीवन का चर्चा करेंगे ऋग्वैदिक काल के, कि उस समय आर्थिक रूप से क्या-क्या थी, किस रूप में किस ढंग से उस समय आर्थिक जीवन व्यतीत लोग करते थे, उनका आर्थिक जीवन कैसा था। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक सभ्यता का ग्राम प्रधान थी तथा आर्यों की जीविका और समृद्धि का मुख्य स्रोत कृषि क्रम था। उस समय कृषि की प्रतिष्ठा स्थापित हो चुकी थी। ऋग्वैदिक लोग फसलों की बुआई, कटाई और मंडनी से परिचित थे। उन्हें विभिन्न ऋतुओं को भी जानकारी थी। ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे अवश्य, ये ध्यान रखेंगे। आर्यों की रीतियों का भी ज्ञान था। वे लोग खाद का प्रयोग करना जानते थे। पानी की कमी पर सिंचाई की भी व्यवस्था थी, उसके लिए कुओं का प्रयोग होता था। ये भी अवश्य ध्यान रखेंगे, सिंचाई के लिए कुओं का प्रयोग किया जाता था। खेत यद्यपि व्यक्तिगत संपत्ति थी, परंतु चारागाह सामूहिक संपत्ति माने जाते थे। फसल में प्रमुख फसल जो गेहूं और जौ थे। कृषि के साथ साथ पशुपालन भी ऋग्वैदिक काल का प्रमुख उद्यम था। वास्तव में आर्यों की आर्थिक स्थिति का मूलाधार पशु था। गाय मुद्रा की भांति समझी जाती थी और अधिकांश लड़ाइयाँ उन्होंने गायों के लिए ही लड़ी थी, अर्थात गाय को मुद्रा की भांति समझा जाता था। ये भी पॉइंट याद रखेंगे दोस्तों।
घोड़े भी आर्य समाज में अति उपयोगी पशु था। घोड़े की भांति हाथी का भी सामरिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण स्थान था। अन्य जानवर भी थे, भेड़, बकरी, कुत्ते, ऊंट, बैल, सांड आदि। ऋग्वेद में बढ़ई, रथकार, बुनकर, चर्मकार, कुम्हार, कारीगरों के भी उल्लेख मिलते हैं। दोस्तों, इसलिए इस सब का जिक्र किया गया है क्योंकि हम लोग आर्थिक स्थिति पढ़ रहे हैं, उसके आर्थिक जीवन में। आर्थिक जीवन जो ये जो है कंप्लीट अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है। ये अर्निंग का सोर्स ये लोग अपने व्यवसाय से करते थे। इससे पता चलता है कि आर्य लोग इससे भली भांति परिचित थे। तांबे और कांसी, कांसे के लिए प्रयुक्त शब्द अयस, ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों कई बार, ये स्किप नहीं करेंगे, ये जरूर याद रखेंगे। अयस शब्द का प्रयोग किया गया है। व्यापार के अस्तित्व के बारे में कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है। ऋग्वैदिक समाज में आर्थिक विषमता नहीं थी। कर्म प्रधान होने के कारण सभी आर्थिक कर्म सभी आर्थिक कर्म समान रूप से आदरणीय थे। दोस्तों, इस तरह आज हमने संक्रमण काल थोड़ा सा हमने आपको चर्चा किया, उसके बाद राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक जीवन ऋग्वैदिक काल के बारे में। दोस्तों, फिर मिलते हैं। जो रेस्ट बचा हुआ है इसका धार्मिक जीवन किस तरह था और इसमें जो भी टॉपिक बचा हुआ है ऋग्वैदिक काल का मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों, यदि आपको ये मेरा चैनल उपयोगी लगता है, कंटेंट उपयोगी है, तो मैं आप सबसे अनुरोध करूंगा कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, धन्यवाद। बहुत बहुत आप सभी को धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।